Hello everyone, welcome to physics by Vijay academy. हम जो है जेईई मेंस एंड एडवांस के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देख रहे हैं। चैप्टर है करंट इलेक्ट्रिसिटी। इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, अगर इसको देखें तो for the circuit shown with R one one ohm, R two two ohm, E one two volt, E two and E three that is equal to four volt, the potential difference between the point A and B is approximately in volt. हमें ए और बी के बीच में क्या निकालना है, potential difference निकालना है। आर वन हमारा वन ओम है, मैं यहाँ लिख देता हूँ, यहाँ पर मैंने इस फोटो को थोड़ा सा बड़ा कर दिया। आर वन हमारा वन ओम है, ये भी वन ओम हो गया। आर टू हमारा टू ओम हो गया और ये आर वन हमारा वन ओम और ई वन जो है, ई वन है हमारा टू volt, ये two volt, E two four volt and E three also four volt. ये सारी वैल्यूज मैंने रख दी। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसको केवीएल की मदद से सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। भाई केवीएल क्या है, किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ। वो क्या होता है, summation of voltage in a loop, किसी भी लूप के अंदर वो क्या होता है, जीरो होता है। ठीक है, तो अब मैंने क्या किया, यहाँ पर मैं अब जो है दो लूप मानूंगा। भाई पहला लूप वन ये है, मान लो लूप वन ये है, लूप टू ये है। ठीक है, इस लूप में मैं इस तरह से चलूँगा, किस तरह से, ये मेरा पाथ होगा एंटी क्लॉकवाइज, ऐसे ही इसमें भी मैं चलूँगा, ये भी मेरा पाथ होगा एंटी क्लॉकवाइज। ठीक है, अब मान लेते हैं जो ब्रांच ए बी है, ए बी ब्रांच में मान लो करंट है आई वन। ठीक है, यहाँ से करंट जाती है और यहाँ से एंटर करती है, ए जो है हमारा जंक्शन हो गया, तो मान लो यहाँ पर करंट है आई टू और ये है current I one plus I two. Clear है, तो I one plus I two current इस तरह से फ्लो हो रही है। ये हमारा जो है अब डायग्राम बनेगा। अब मैं क्या करूंगा, पोटेंशियल ड्रॉप लिखूंगा सभी रेजिस्टेंस के ऊपर। देखो रेजिस्टेंस के अंदर पोटेंशियल ड्रॉप होता है करंट की डायरेक्शन में, तो I one plus I two देखो लेफ्ट डायरेक्शन में, तो इधर प्लस होगा इधर माइनस होगा। इसको दूसरे कलर से कर लेते हैं, तो ये हमारा प्लस होगा, ये माइनस होगा। ठीक है, अगर बैटरी या ईएमएफ की बात करें तो ये पॉजिटिव रहेगा, ये माइनस रहेगा। ठीक है, ये तो हमेशा सेम रहता है। इसी तरह से तो करंट इस तरह से फ्लो हो रही है, तो प्लस माइनस, इसके अंदर यहाँ माइनस यहाँ प्लस। अब करंट देखो इसमें ऊपर की तरफ फ्लो हो रही है, तो इसका मतलब प्लस और यहाँ माइनस। ठीक है, ऐसे ही इसके अंदर भी देखेंगे, यहाँ पर करंट कितनी जाएगी, देखो यहाँ से जो लूप वन है इसके अंदर यहाँ पर I one plus I two current flow हो रही है, I one plus I two.
तो ब्रांच ए बी के अंदर कौन सी करंट फ्लो हो रही है, I one. तो यहाँ पर ये जो राइट साइड में जो लूप है इसके अंदर कितनी करंट फ्लो हो रही है, आई टू, ठीक है ना। तो यहाँ से आई टू फ्लो करेगा तो इस रेजिस्टेंस में पोटेंशियल ड्रॉप होगा प्लस माइनस, यहाँ पर माइनस यहाँ प्लस, तो करंट की डायरेक्शन में देखेंगे तो यहाँ प्लस यहाँ माइनस। हमने जो है इन सभी के ऊपर पोटेंशियल ड्रॉप बना दिया है, प्लस माइनस प्लस माइनस कर दिया है। अब मैं क्या करूंगा, केवीएल लगाऊंगा सबसे पहले लूप वन के लिए, for loop one, loop one के लिए मैं केवीएल लगाऊंगा। मान लो ए से स्टार्ट करते हैं जी, ए से स्टार्ट किया तो यहाँ पर कितना आ गया, minus I one plus I two into one, है ना, V is equal to I R, वही लगाया मैंने यहाँ पर। Then minus two volt, भाई ये प्लस है और ये माइनस है तो हम इस पाथ में चल रहे हैं, ऐसे ही यहाँ पर इस पाथ में चलेंगे तो यहाँ कितना हो जाएगा, आर वन हमारा वन ओम है, आर वन हमारा कितना है वन ओम, तो यहाँ पर पोटेंशियल ड्रॉप कितना हो जाएगा, minus I one plus I two, ये हो गया इंटू वन, ठीक है जी। और इसके अंदर कितना आ जाएगा बैटरी, ये जो ई टू है इसमें मिलेगा पोटेंशियल ड्रॉप फोर volt, क्योंकि इस तरह से जाएंगे तो माइनस से प्लस की तरफ जा रहे हैं तो फोर volt. Then इस रेजिस्टेंस are to में जाएंगे जो ब्रांच ए बी के अंदर है, प्लस से माइनस, तो पोटेंशियल ड्रॉप हो रहा है माइनस आपका are to कितना है टू ओम, करंट कितना है I one, current है I one, that is equal to zero. तो यहाँ से हम इसको सॉल्व करेंगे तो इसको ऐसे लिख सकते हैं हम माइनस टू, और देखो ये पूरी की पूरी वैल्यू और ये पूरी की पूरी वैल्यू क्या है, सेम है, तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ minus two minus two I one plus I two, ठीक है जी। और यहाँ पर ये plus four then minus two I one that is equal to zero. इसको सॉल्व कर लेते हैं, ये फोर है और ये माइनस टू है तो हमें क्या मिलेगा, प्लस टू मिलेगा, ये प्लस टू लिख दिया, minus two I one minus two I two, और यहाँ पर कितना है minus two I one that is equal to zero. तो हमारी इक्वेशन बन जाएगी कैसे भाई, minus four I one then minus two I two plus two that is equal to zero. This is our first equation, this is our first equation. अब हम क्या करेंगे, लूप टू के लिए इक्वेशन लिखने की कोशिश करेंगे। लूप टू की इक्वेशन हम कैसे लिखेंगे इसको देखेंगे, नेक्स्ट पेज पर जाएंगे, लूप टू के लिए इक्वेशन लिखेंगे। लूप टू के लिए इक्वेशन जब लिखेंगे तो ध्यान से देखेंगे, मान लो यहाँ से स्टार्ट करते हैं हम, यहाँ से स्टार्ट किया इस पॉइंट से, तो प्लस से minus, minus potential drop 1 ohm का, और करंट है इसमें आई टू, तो कितना हो गया आई टू माइनस का आई टू इंटू वन, ठीक है, ये पोटेंशियल ड्रॉप आ गया। फिर ए बी ब्रांच में आएंगे तो माइनस से प्लस, आर टू कितना है 2 ohm, two into I one और प्लस का two into I one, two into I one. Then plus से माइनस, यहाँ देखो इस डायरेक्शन में जाएंगे ई टू, प्लस से माइनस, और ये ई टू कितना है 4 volt का है, तो माइनस फोर volt, minus four volt, ठीक है जी। इसके बाद हम जो है यहाँ पर इस लूप में इस तरह से जाएंगे, ये जा रहे हैं, देन आर वन इसमें आएंगे तो प्लस से माइनस, तो पोटेंशियल ड्रॉप हो रहा है, तो minus R one into one, मतलब वन इंटू आई टू, यहाँ पर करंट है आई टू, तो वन इंटू आई टू, तो minus I two into one, ये हमने लिख दिया यहाँ पर आई टू इंटू वन, तो माइनस से प्लस ये आ गया 4 volt, plus 4 volt that is equal to 0। तो यहाँ से आया हमारे पास minus I two plus two I one minus four minus I two plus four that is equal to 0। अब देखेंगे यहाँ पर ये 4 से तो 4 उड़ गया जी, और यहाँ पर क्या आ गया minus two I two plus two I one that is equal to 0। तो यहाँ से आपको क्या मिल रहा है, I one जो है इक्वल टू है आई टू के, इसका मतलब I one जो है आई टू के इक्वल है। ये हमारी इक्वेशन नंबर 2 हो गई। अब इस इक्वेशन नंबर 2 को हम यूज करेंगे इक्वेशन नंबर 1 के अंदर। तो यहाँ कर लेते हैं इसको, I one जो है आई टू के इक्वल है, तो minus four I one minus two I one plus two that is equal to 0। तो I one plus I one है ना, तो माइनस फोर माइनस टू कितना हो गया minus six I one plus two that is equal to 0। तो I one की वैल्यू कितनी आ गई माइनस टू अपॉन में माइनस सिक्स, तो माइनस से माइनस उड़ गया, टू थ्री ज़ा सिक्स, तो वन बाई थ्री। तो I one की वैल्यू आपको मिल गई वन बाई थ्री। तो ये I one की वैल्यू आई है, यानी कि I one कितना फ्लो कर रहा है ब्रांच ए बी में वन बाई थ्री करंट जो है फ्लो कर रहा है ए बी के अंदर। ये आपको समझना है। अब हमें क्या निकालना है, potential difference between A and B. तो potential difference between A and B कैसे निकालेंगे, यहाँ पर देखेंगे। हम जो है बी से स्टार्ट करते हैं इक्वेशन बनाने के लिए। कहाँ से स्टार्ट करेंगे, बी से। तो V B plus four volt, V B is equal to V B plus four volt, then one by three और are to कितना है टू, तो टू बाई थ्री माइनस का टू बाई थ्री, ठीक है जी, और is equal to V A, is equal to V A. हमें क्या निकालना है, V A minus V B, तो four minus two by three is equal to V A minus V B. तो V A minus V B कितना हो गया, चार तिया बारह है माइनस टू अपॉन में थ्री, तो ten by three, ten by three मतलब लगभग थ्री पॉइंट थ्री volt के इक्वल आ गया। ये जो potential difference आया लगभग थ्री पॉइंट थ्री volt के अप्रॉक्स आ गया। तो उम्मीद करता हूँ आपको इस क्वेश्चन का जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हुआ। अगर कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ तो वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। इस क्वेश्चन का जो दूसरा मेथड है हम उस मेथड से भी कर सकते हैं जिसमें हम कॉम्बिनेशन ऑफ सेल्स यूज़ कर सकते हैं, जिसके अंदर हम कॉम्बिनेशन ऑफ सेल्स यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर देखो ये दोनों और ये तीसरी सेल, तीनों सेल जो है क्या है, पैरेलल में है। यहाँ पर इस डायग्राम को ऐसे एक्सटेंड कर दो और ये जो दोनों रेजिस्टेंस है, ये वाला रेजिस्टेंस सीरीज में है, ये एक आर टू हो गया और एक ये आर वन, ये आर वन, ये दोनों सीरीज में है। तो हम यहाँ पर, अ, जो कॉम्बिनेशन ऑफ सेल्स वाला कॉन्सेप्ट है उसको यूज़ करके भी इस क्वेश्चन को हम कर सकते हैं। बट मैंने यहाँ पर केवीएल से किया है। उम्मीद करता हूँ आपको केवीएल लगाना आ गया कि कैसे इसको यूज़ करना है, कैसे इस फॉर्मूले को इस्तेमाल करना है, कैसे सॉल्व करना है, कॉन्सेप्ट को कैसे समझना है। अगर आपको फिजिक्स के अंदर कोई भी डाउट है तो आप मुझे इस नंबर पर अपना डाउट जो है शेयर कर सकते हैं, मैं उसके ऊपर वीडियो सॉल्यूशन बना दूंगा। तो चलिए मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में।